नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Government Jobs के ऑफिशियल यूट्यूब channel में। सो दोस्तों, आज फिर से हम आप सभी के लिए लेकर आ गए हैं एक नई गवर्नमेंट वैकेंसी जो कि जारी की गई है बैंक ऑफ महाराष्ट्र द्वारा, जो कि पूरी तरह से गवर्नमेंट बैंक है। सो इसमें विभिन्न पदों पर वैकेंसी जारी की गई है, जैसा कि एग्रीकल्चर field officer की पोस्ट पर है, सिक्योरिटी ऑफिसर की पोस्ट पर, और भी कई पदों पर वैकेंसी जारी की गई हैं। तो हम स्टेप बाय स्टेप आपको बताएंगे कि क्या-क्या इसमें विभिन्न प्रकार की योग्यताएं रहने वाली हैं और कैसे आपको इसके लिए आवेदन करना है। तो विस्तार से आपको बताएंगे सारी जानकारियां स्टेप बाय स्टेप, तो video के साथ आप एंड तक बने रहना। अगर channel पर नए आए हो तो channel को सब्सक्राइब कर देना, साथ उसके bell icon ज़रूर दबा देना, ताकि जो भी हम अपने channel पर नई गवर्नमेंट vacancy लेकर आएँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों, करते हैं video स्टार्ट। सबसे पहले आपको ले जाते हैं इनके ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट पे, यानी कि विज्ञापन पे, जो कि इनकी ऑफिशियल वेब पे जारी किया गया है। फिर आपको आगे बताएंगे कैसे आपको इसके लिए आवेदन करना है, आवेदन करके आपको बताएंगे और साथ ही आपको बताएंगे कैसे आपको ये एडवर्टाइजमेंट इनकी ऑफिशियल वेब से डाउनलोड करना है। सो, मानव संसाधन प्रबंधन विभाग, human resource management and departmental, bank of Maharashtra, recruitment notice notification of specialist officer in scale 1 and 2 project 2021-2022, जो जारी करने की तिथि है वो 30 अगस्त को ये जारी किया गया है। Bank of Maharashtra leading listed public sector banking having head office in Pune, all India network of branches across the India. Invites online application from candidate for recruitment specialist officer in scale 1 and 2. Details of number of posts है, रिजर्वेशन एंड एज है, नेम ऑफ पोस्ट है, एग्रीकल्चर field officer की पोस्ट पर जो वैकेंसी जारी की गई है, पहली को पहली vacancy agriculture field officer की पोस्ट पर वैकेंसी जारी की गई है, जिसमें आयु सीमा है वो 20 से 30 साल तक के अभ्यर्थी इस पोस्ट की वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें जो नंबर ऑफ वैकेंसीज रहने वाली हैं तो इसमें कुल 100 वैकेंसी इस पोस्ट पे जारी की गई है एग्रीकल्चर field officer की पोस्ट पर, जिसमें एससी की 15 हैं, एसटी की 7 हैं, ओबीसी की 27 हैं, ईडब्ल्यूएस की 10 हैं और यूआर यानी कि सामान्य जाति की जनरल की 41 हैं। सो, दूसरी पोस्ट है जो सिक्योरिटी ऑफिसर की पोस्ट पर वैकेंसी जारी की गई है, जिसमें कि सीमा आयु सीमा यानी कि जो एज लिमिट है वो 25 से 35 साल तक के अभ्यर्थी इस पोस्ट की वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो वैकेंसी जारी की गई तो इसमें कुल 10 ही वैकेंसी इस पोस्ट पे जारी की गई हैं, जिसमें से एक एससी की है और 2 ओबीसी की हैं, एक ईडब्ल्यूएस की है और एक छः सामान्य जाति की हैं यूआर की। और जो नेक्स्ट पोस्ट है वो लॉ ऑफिसर की पोस्ट पर वैकेंसी जारी की गई है। इसमें जो एज लिमिट है वो 25 से 35 साल तक के अभ्यर्थी इस पोस्ट की वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें कुल 10 ही वैकेंसी इस पोस्ट पर जारी की गई है, जिसमें से एससी की एक है, और ओबीसी की दो हैं ईडब्ल्यूएस की एक है और यूआर यानी कि सामान्य जाति की छः हैं। नेक्स्ट पोस्ट की ओर बढ़ते हैं, जो कि है एचआर पर्सनल ऑफिसर की पोस्ट पर वैकेंसी जारी की गई है। इसमें जो एज लिमिट है वो 25 से 35 साल तक अभ्यर्थी इस पोस्ट की वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो नंबर ऑफ़ वैकेंसीज हैं तो इसमें कुल दस ही वैकेंसी इस पोस्ट पे जारी की गई हैं, जिसमें से एससी की एक है, ओबीसी की दो हैं, ईडब्ल्यूएस की एक है, यूआर की यानी कि सामान्य जाति जनरल की छः हैं। सो नेक्स्ट पोस्ट की वैकेंसी की ओर बढ़ते हैं, जो कि है आईटी सपोर्ट एडमिनिस्ट्रेटर की पोस्ट पर। तीस वैकेंसी इस पोस्ट पे जारी की गई हैं, जिसमें से एससी की चार हैं, एसटी की दो हैं, ओबीसी की आठ हैं, ईडब्ल्यूएस की तीन हैं, यूआर की यानी कि सामान्य जाति की तेरह हैं। और डीबीए में कुल तीन वैकेंसी जारी की गई, जिसमें से आयु सीमा है जो पच्चीस से पैंतीस साल तक अभ्यर्थी इस पोस्ट की वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सो तीनों की तीनों इसमें सामान्य जाति के लिए हैं, यूआर के लिए। और नेक्स्ट जो है विडोज की एडमिनिस्ट्रेटर विडोज की पोस्ट पर वैकेंसी जारी की गई है, जिसमें जो एज लिमिट है वो 25 से 35 साल तक के अभ्यर्थी इस पोस्ट की वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो कुल वैकेंसी जारी की गई तो इसमें कुल 12 वैकेंसी इस पोस्ट पर जारी की गई, जिसमें से सात यूआर की है सामान्य जाति की और एक ईडब्ल्यूएस की है और तीन ओबीसी की हैं और अदर बैकवर्ड क्लासेस से जो आते हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पोस्ट की वैकेंसी की ओर, जो कि है प्रोडक्ट सपोर्ट इंजीनियर की पोस्ट पर वैकेंसी जारी की गई। इसमें कुल तीन ही वैकेंसी जारी की गई हैं और तीनों की तीनों सामान्य जाति के लिए हैं, यानी कि यूआर जनरल के लिए। और आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पोस्ट की वैकेंसी की ओर, जो कि है next network and security administrator की पोस्ट पर। इसमें कुल दस वैकेंसी जारी की गई है और इसमें जो एज लिमिट है वह पच्चीस से पैंतीस साल तक के अभ्यर्थी इस पोस्ट की वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें कुल दस वैकेंसी इस पोस्ट पे जारी की गई हैं, जिसमें से छः यू आर की हैं, यानी कि सामान्य जाति की, एक ई डब्ल्यू एस की है, दो ओ बी सी की हैं और एक एस सी की है। सो नेक्स्ट जो पोस्ट है ईमेल एडमिनिस्ट्रेटर की पोस्ट पर वैकेंसी जारी की गई, जिसमें जो एज लिमिट है वो 25 से 35 साल तक के अभ्यर्थी इस पोस्ट की वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो कुल वैकेंसी जारी की गई है तो इसमें कुल दस, दो वैकेंसी जारी की गई है, दोनों की दोनों यू आर की हैं, सामान्य जाति की। सो कुल इसमें 190 पदों पर वैकेंसी जारी की गई है बैंक ऑफ महाराष्ट्र द्वारा, जो कि पूरी तरह से गवर्नमेंट बैंक है। इसमें जो एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा वो आपको as per to government guidelines के अकॉर्डिंग आपको इसमें दिया जाएगा, यानी कि जो एज लिमिट दी जाएगी वो गवर्नमेंट के रूल्स के अकॉर्डिंग आपको इसमें दी जाएगी। आगे बढ़ते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की ओर, यानी कि इसमें क्या क्या योग्यताएं मांगी गई हैं। सो, पहली पोस्ट की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की ओर बढ़ते हैं, recruitment of agriculture field officer in J M G S scale की पोस्ट की ओर, जो कि है पोस्ट एग्रीकल्चर field officer. इसमें कुल सौ वैकेंसी जारी की गई, जिसमें से qualification जो इसमें मांगा गया है, यानी कि जो इसमें शैक्षिक योग्यता मांगी गई है वो आपके पास चार साल की ग्रेजुएशन होनी चाहिए एग्रीकल्चर में, या फिर हॉर्टिकल्चर में, या फिर एनिमल हस्बेंड्री में, या फिर वेटरनरी साइंस में, और या फिर डेयरी साइंस में, और या फिर फिशरी साइंस में, और या फिर फिस्कीकल्चर में, और या फिर एग्री मार्केटिंग में, या फिर कॉरपोरेशन में, और या फिर कॉरपोरेशन एंड बैंकिंग में, और या फिर एग्रो फॉरेस्ट्री में, और या फिर फॉरेस्ट्री में, और या फिर एग्रीकल्चर बायोटेक्नोलॉजी में, और या फिर फूड साइंस में, और या फिर एग्रीकल्चर बिजनेस मैनेजमेंट में, और या फिर फूड टेक्नोलॉजी में, और या फिर डेयरी टेक्नोलॉजी में, और या फिर एग्रीकल्चरल इंजीनियरिंग में, और या फिर सेरिकल्चर में, जो कि साथ ही उसके with a minimum of sixty percent in aggregate of all semesters, जो कि न्यूनतम साठ प्रतिशत अंकों के साथ पास होनी चाहिए ऑल सेमेस्टर्स में, and 55 percent of all semesters in year of S C S T O B C P W D, यानी कि जो S C S T O B C और जो पी डब्ल्यू डी कैटेगरी से आते हैं उनके लिए इसमें पचपन प्रतिशत अंक होने अनिवार्य हैं, और जो जनरल कैटेगरी से आते हैं उन्हें साठ प्रतिशत अंक इसमें होने अनिवार्य हैं। इसमें कोई भी किसी प्रकार का इसमें एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया, तजुर्बा इसमें कोई भी नहीं मांगा गया। फ्रेशर्स भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, जो फ्रेशर्स ग्रेजुएट्स हैं, फोर इयर्स की डिग्री है जिनके पास। सो, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पोस्ट की वैकेंसी की ओर, जो कि है सिक्योरिटी ऑफिसर की पोस्ट पर जो शिक्षक योग्यता मांगी गई है, तो इसमें बैचलर डिग्री होनी चाहिए in any discipline from recognised university, यानी कि इसमें आपके पास न्यूनतम बैचलर डिग्री होनी चाहिए, स्नातक होना चाहिए किसी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी द्वारा, चाहे वो किसी भी स्ट्रीम में हो, कॉमर्स, आर्ट्स या फिर साइंस में। इसमें जो एक्सपीरियंस मांगा गया है तो आपके पास पाँच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए in officer in Indian army, not below the rank of captain and its equivalent rank in Indian Navy, Indian Armed Forces with a minimum five years commissioned service और minimum five years experience on officer of equivalent rank and service in police and central paramilitary forces slash central police organisations. यानी कि इसमें इसमें दो प्रकार का एक्सपीरियंस है, दोनों में से आपके पास कोई एक एक्सपीरियंस होना अनिवार्य है, या फिर ऊपर वाला या फिर इसमें नीचे वाला। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पोस्ट की वैकेंसी की ओर, जो कि है रिक्रूटमेंट ऑफ लॉ ऑफिसर की पोस्ट पर। इसमें कुल जो शैक्षिक योग्यता मांगी गई है वो आपके पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए लॉ में, recognised bar council of India द्वारा, और साथ ही आपके पास मिनिमम रिक्वायर्ड 60 परसेंट अंक आपके पास होने चाहिए। और अगर अगर आप S C S T O B C और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट हैं तो आपके पास इसमें न्यूनतम पचपन प्रतिशत अंक होने अनिवार्य हैं। और इसमें जो एक्सपीरियंस मांगा गया है तो आपके पास न्यूनतम एक्सपीरियंस होना चाहिए, जो कि है at least five years experience न्यूनतम होना चाहिए एडवोकेट में, और या फिर लॉ ऑफिसर में, legal department of a bank में, या फिर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में, और या फिर स्टैट्यूटरी कॉरपोरेशन में, या फिर कंपनी में, और या फिर लीगल एसोसिएट में, और या फिर लीगल कंसल्टेंट में ऑन एन एडवोकेट्स की पोस्ट पर।
सो ये आपके पास एक्सपीरियंस होना अनिवार्य है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पोस्ट की शैक्षिक योग्यता की ओर, जो कि recruitment of H R personnel officer in scale की पोस्ट पर। इसमें न्यूनतम आपके पास ग्रेजुएट होनी चाहिए और साथ ही दो साल का फुल टर्म पोस्ट ग्रेजुएट आपके पास इसमें होनी अनिवार्य है। इसमें जो दो साल के आपकी इसमें पोस्ट ग्रेजुएट मांगी गई है वो आपके पास पर्सनल मैनेजमेंट में होनी चाहिए और या फिर आपके पास इंडस्ट्रियल रिलेशंस में होनी चाहिए या फिर एचआर में या फिर एचआरडी में और या फिर सोशल वर्क में और या फिर लेबर लॉ में, इन्हीं फील्ड्स में से आपके पास पोस्ट ग्रेजुएट होनी चाहिए, जो कि 60 प्रतिशत अंकों के साथ जनरल वालों के लिए, और अगर आप S C S T O B C P W D category से बिलोंग करते हैं तो पचपन प्रतिशत अंक न्यूनतम होने अनिवार्य है। इसमें एक्सपीरियंस आपके पास इसमें न्यूनतम तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। सो, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पोस्ट की शैक्षिक योग्यता की ओर, जो कि रिक्रूटमेंट ऑफ आईटी एडमिनिस्ट्रेटर की पोस्ट पर, जिसमें कि कुल तीस वैकेंसी जारी की गई हैं और इसमें शैक्षिक योग्यता बीटेक होनी चाहिए और या फिर बीई होनी चाहिए एनी फॉलोइंग स्ट्रीम्स में, या फिर computer science में और या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स में या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में और या फिर एमसीए में और या फिर एमएससी computer science में होनी चाहिए। इन विभिन्न फील्ड में से किसी भी एक फील्ड में आपके पास बीटेक और या फिर बीई होनी अनिवार्य है और या फिर आपके पास एमसीए होनी चाहिए और या फिर एमएससी होनी चाहिए computer science में न्यूनतम पचपन प्रतिशत अंकों के साथ, जो कि जनरल कैटेगरी से हैं, और पचास पचास प्रतिशत अंकों के साथ जो कि S C S T O B C और पी डब्ल्यू डी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। इसमें कुल काफ़ी प्रकार के आपको इसमें विकल्प दिए गए हैं। आपको या तो फिर आपके पास बी टेक और बी ए होनी चाहिए, बी ई होनी चाहिए computer science में और या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स में और या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स और कम्युनिकेशन में, और या फिर आपके पास एम सी ए होनी चाहिए और या फिर एम एस सी होनी चाहिए computer science में। सो इन तीनों शैक्षिक योग्यताओं में से कोई एक आपके पास होनी इसमें अनिवार्य है। इसमें जो एक्सपीरियंस मांगा गया वो एक साल का एक्सपीरियंस आपके पास आईटी स्पोर्ट्स स्पोर्ट में होना चाहिए, सॉफ्टवेयर में या फिर हार्डवेयर में। आगे बढ़ता है नेक्स्ट पोस्ट की शैक्षिक योग्यता की ओर, जो कि है डाटाबेस में एडमिनिस्ट्रेटर की पोस्ट पर। इसमें कुल शैक्षिक योग्यता जो मांगी गई है इसमें भी सेम ही है, बी टेक होनी चाहिए और या फिर बी ई होनी चाहिए computer science में या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स में या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स और कम्युनिकेशन में, और या फिर आपके पास एम सी ए होनी चाहिए और या फिर आपके पास M S C computer science में होनी चाहिए, जो कि न्यूनतम पचपन प्रतिशत अंकों के साथ होनी चाहिए जनरल कैटेगरी वालों के लिए, और जो S C S T O B C वर्ग से बिलोंग करते हैं उनके लिए न्यूनतम पचास प्रतिशत अंकों के साथ इसमें होनी अनिवार्य है। सो इन तीनों शैक्षिक योग्यता में से आपके पास कोई एक आपके पास होनी अनिवार्य है इसमें। आगे बढ़ते हैं एक्सपीरियंस की ओर, जो कि इसमें आपके पास तीन साल का एक्सपीरियंस होना इसमें कंपलसरी है। सो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पोस्ट की शैक्षिक योग्यता की ओर, जो कि है विंडोज़ एडमिनिस्ट्रेटर की पोस्ट पर। इसमें जो शैक्षिक योग्यता मांगी गई है वो आपके पास बीटेक होनी चाहिए और या फिर बीई होनी चाहिए computer science में या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स में या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स और कम्युनिकेशन में।
और या फिर आपके पास एम एस सी होनी चाहिए और या फिर आपके पास M S C computer science में होनी चाहिए। न्यूनतम पचपन और पचास प्रतिशत अंकों के साथ पचास उनके लिए जो कि S C S T O B C और पी डब्ल्यू डी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। सो, इन तीनों शैक्षिक योग्यताओं में से कोई इसी एक फील्ड में आपके पास शैक्षिक योग्यता होनी इसमें भी कंपलसरी है। एक्सपीरियंस जो इसमें मिनिमम थ्री इयर्स का एक्सपीरियंस होना चाहिए सिस्टम में या फिर सर्वर एडमिनिस्ट्रेशन की पोस्ट पर। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पोस्ट की वैकेंसी शैक्षिक योग्यता की ओर, जो कि प्रोडक्ट सपोर्ट इंजीनियर की पोस्ट पर। इसमें जो शैक्षिक योग्यता मांगी गई तो वह बिल्कुल सेम ही इसमें शैक्षिक योग्यता मांगी गई है, जो कि आपको पहले बता चुके हैं बीटेक और या फिर बीई जो कि computer science में, इलेक्ट्रॉनिक्स में और इलेक्ट्रॉनिक्स या कम्युनिकेशन, इन तीनों में से किसी एक में आपके पास होनी चाहिए, बीटेक या फिर बीई में। और या फिर आपके पास एमसीए होनी चाहिए और या फिर आपके पास एमएससी computer science होनी चाहिए, जो कि पचपन प्रतिशत अंक जनरल और पचास प्रतिशत अंक S C S T O B C और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट्स के लिए। एक्सपीरियंस इसमें भी तीन साल का मांगा गया है, जो कि यूनिक्स में और या फिर ओरेकल डेटाबेस ऑपरेशंस में होना अनिवार्य है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पोस्ट की शैक्षिक योग्यता की ओर, जो कि नेटवर्क एंड सिक्योरिटी एडमिनिस्ट्रेटर की पोस्ट पर। इसमें बीटेक और बीई होनी चाहिए, जो यहाँ computer science, इलेक्ट्रॉनिक्स या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में, और या फिर आपके पास एमसीए होनी चाहिए या फिर एमएससी computer science होना चाहिए। पचपन प्रतिशत अंक जनरल के लिए और S C S T O B C और पी डब्ल्यू के डी के लिए पचास प्रतिशत अंक न्यूनतम होने अनिवार्य हैं। इसमें एक्सपीरियंस इसमें तीन साल का होना चाहिए न्यूनतम बैंकिंग प्रोजेक्ट्स में। नेक्स्ट पोस्ट की जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है ईमेल एडमिनिस्ट्रेटर की पोस्ट पर, तो इसमें बीटेक या बी ए बी ई होनी चाहिए computer science में या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स में या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स और कम्युनिकेशन में, और या फिर आपके पास इसमें एमसीए होनी चाहिए और या फिर आपके पास एमएससी होनी चाहिए computer science में। सो इन तीनों शैक्षिक योग्यताओं में से किसी एक में आपके पास होना अनिवार्य है इसमें, और इसमें न्यूनतम पचपन प्रतिशत अंक जनरल के लिए और पचास प्रतिशत अंक एस सी एस टी और ओ बी सी के लिए इसमें होना अनिवार्य है। इसमें एक्सपीरियंस इसमें भी तीन साल का मांगा गया है ईमेल सर्वर एडमिनिस्ट्रेटर एडमिनिस्ट्रेशन की पोस्ट पर और या फिर कॉन्फ़िगरेशन ऑन बैंकिंग प्रोजेक्ट्स पे। आयु सीमा में जो छूट दी जाएगी, यानी कि जो इसमें एज लिमिट में छूट दी जाएगी वो S C S T categories के लिए पाँच साल की दी जाएगी, और जो कैंडिडेट्स बैकवर्ड क्लासेस से बिलोंग करते हैं यानी कि ओबीसी के लिए इसमें तीन साल की दी जाएगी, और जो पर्सन विद बैकमैक डिसेबिलिटी है जो कि पी पी डब्ल्यू डी है, S C S T category से बिलोंग करता है, उसके लिए इसमें पंद्रह साल की आयु छूट दी जाएगी, और जो पी डब्ल्यू डी है ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करता है उसे तेरह साल की दी जाएगी, और जो पी डब्ल्यू डी है जनरल और ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से बिलोंग करता है उसे दस साल की इसमें दी जाएगी। एक्स सर्विसमैन के लिए इसमें पाँच साल की आयु में छूट दी जाएगी। इसमें जो एमोलूमेंट आपको दिया जाएगा, यानी कि जो इसमें सैलरी आपको दी जाएगी sixty three thousand eight hundred forty, यानी कि तिरसठ हज़ार आठ सौ चालीस प्लस और भी allowances, dearness allowances, transport allowances, house rent allowances, सब कुछ आपको इसमें ऐड कर कर आपके approx सत्तर पचहत्तर हज़ार रुपये आपकी पर मंथ की सैलरी स्टार्टिंग रहेगी।
जो कि आगे भी आपके एक्सपीरियंस और प्रमोशंस के अकॉर्डिंग बढ़ती रहेगी। जो scale of a scale two की पोस्टेज जो आ रही हैं उन्हें इसमें sixty nine thousand eight hundred ten rupees आपको इसमें स्टार्टिंग दी जाएगी, यानी कि उनहत्तर हज़ार आठ सौ दस रुपये प्लस और भी अलाउंसेज जैसे कि D A T A H R A आपको इसमें सब कुछ दिए जाएंगे, जो कि ऐड कर कर आपकी approx अस्सी पचासी हज़ार रुपये स्टार्टिंग सैलरी रहेगी, जो कि आगे भी आपके एक्सपीरियंस और प्रमोशंस के अकॉर्डिंग बढ़ती रहेगी। मेडिकल अलाउंसेज भी आपको इसमें मुहैया करवाए जाएंगे। नेशनैलिटी यानी कि जो नागरिकता है वो आपके पास सिटीजन ऑफ इंडिया, भारत का निवासी होना अनिवार्य है, या फिर आप नेपाल और या फिर subject of Bhutan, Tibet, India before उन्नीस सौ बासठ से जो पहले आ चुके हैं इंडिया में, वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि जो नेपाल, भूटान और तिब्बत से आ चुके हैं उन्नीस सौ बासठ से पहले और इंडिया सिटीजन ऑफ इंडिया हैं। सो सिलेक्शन प्रोसीड्यूर जो आपकी रहेगी इसमें तो ऑनलाइन एग्जामिनेशन होगा जो कि आई बी पी एस द्वारा कंडक्ट करवाया जाएगा और candidate shall be called for interview in provision of one ratio based on the ranking. The application of marks of online application and interview is each of 100 only, which will be converted into 60 ratio 40. The minimum cut off marks of online examination, interview and final selection will be 50% of UR and EWS category and 45% of SC, ST, OBC, PWD category. यानी कि आपका इसमें दो चरणों में आपका इसमें चयन होना है। पहला जो रहेगा आपका इसमें ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा जो कि आपको क्वालिफाई करना है, फिर आपको आगे इसमें इंटरव्यू एग्ज़ाम के लिए बुलाया जाएगा, जिसमें कि दोनों टेस्ट होने के बाद आपकी एक फाइनल मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी, जिसके अकॉर्डिंग आपका इसमें चयन होना है, जिसमें जो निर्धारित मार्क्स होंगे न्यूनतम आपके 50% अंक जनरल और इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन से जो आते हैं उनके लिए इसमें न्यूनतम चाहिए, और जो S C, S T, O B C और P W B D category से बिलोंग करते हैं उन्हें इसमें 45% अंक न्यूनतम इसमें चाहिए। और जो एग्जामिनेशन पैटर्न रहेगा आपका इसमें वो 100 मार्क्स का आपका इसमें एग्ज़ाम करवाया जाएगा जो कि ऑनलाइन होगा। Will test will have one section, एक ही सेक्शन में होगा वो, जिसमें कि आपका नेम ऑफ टेस्ट होगा प्रोफेशनल नॉलेज का, जिसमें नंबर ऑफ क्वेश्चंस 50 पूछे जाएंगे और वो 100 मार्क्स के होंगे, जिसमें आपको समय सीमा 60 मिनट की यानी कि एक घंटे की समय सीमा इसमें दी जाएगी। इसमें there is no negative marking in online examination. Online examination में आपकी इसमें कोई भी किसी प्रकार की नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। इसमें एग्जामिनेशन सेंटर जो रहेंगे, the examination will be conducted online at venues across various centres in India. So how to apply, आपको इसके लिए आवेदन कैसे करना है, वैलिड आपकी ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर होना चाहिए जिस पे कि ओटीपी आ सके। सो, इसमें जो एप्लीकेशन फ़ीस रहने वाली है यानी कि जो कैटेगरी वाइज रहेगी वो कुछ इस तरह से रहेगी, यानी कि जो यूआर सामान्य जाति से आते हैं उन्हें इसमें आपकी एक हज़ार रुपये फ़ीस रहेगी, प्लस जीएसटी आपको लगेगा जो कि एक हज़ार अस्सी रुपये आपकी ग्यारह सौ अस्सी हो जाएगी।
और इसमें एस सी एस टी के लिए इसमें कुल सौ रुपये फ़ीस रहेगी, प्लस जी एस टी अठारह रुपये और वो हो जाएगी एक सौ अठारह रुपये आपकी। और पी डब्ल्यू बी डी के लिए इसमें कोई भी फ़ीस नहीं रहेगी। और वुमेन कैंडिडेट्स अगर हैं, कोई महिला अभ्यर्थी है तो उसमें भी इसे, उन्हें भी इसमें कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस इसमें कोई भी जमा नहीं करनी है। पूरी तरह से नॉन रिफंडेबल फ़ीस है, एक बार जमा कर दी तो आपको रिफंड नहीं हो पाएगी दोबारा। आपको इसके लिए अप्लाई कैसे करना है तो आपको इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके अप्लाई करना है W W W dot bank Maharashtra dot dot in पे जाके, जो कि हम आपको आगे विस्तार पूर्वक बताने जा रहे हैं कैसे आपको इसके लिए आवेदन करना है। आपको इनकी ऑफिशियल साइट पे जाना है, क्लिक करना है करियर्स के सेक्शन पे, करियर के सेक्शन पे क्लिक करके आपको रिक्रूटमेंट प्रोसेस के सेक्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको करंट ओपनिंग्स के ऊपर क्लिक करना है, फिर आपको online application for recruitment specialist officer in scale one and two twenty twenty one and twenty twenty two के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद क्लिक करना है आपको अप्लाई ऑनलाइन के ऊपर, सो जो कि हम आपको आगे विस्तार पूर्वक बताने जा रहे हैं। इसमें जो इंपॉर्टेंट डेट्स रहने वाली हैं, जो जारी करने की तिथि है वो एक सितंबर को ये जारी हो जाएगा इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे, और जो कि रहेगा 19 सितंबर तक। सो ये कुल 19 दिनों के लिए ही इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे ये ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म रहेगा। सो बहुत ही कम टाइम बचे हैं दोस्तों, जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी आप इसके लिए आवेदन कर दें। last date का इंतजार ना करें, कई बार last date के पास में जाके साइट्स बिजी आ जाती हैं, बैंक्स की मोस्टली आती हैं, बहुत से अभ्यर्थी फिर इसके लिए अप्लाई नहीं कर पाते हैं। और mode of payment of fees रहेगी आपको, जो कि आपको ऑनलाइन मोड के थ्रू जमा करनी है, जो कि आप कर सकते हो अपने क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड या फिर नेट बैंकिंग के थ्रू।
तो चलिए दोस्तों आगे बताते हैं आपको कैसे इसके लिए अप्लाई करना है, यानी कि कैसे आपको इसके लिए आवेदन करना है। तो दोनों ही लिंक हमने अपनी इसी video के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं, यानी कि इनके ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट का भी, जो कि इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी किया गया है, जो कि हमने आपको अभी दिखाया है इसका भी, और साथ ही हमने ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म का भी, दोनों ही लिंक हमने दे रखे हैं। अगर आप इनके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म पर लिंक पे क्लिक करोगे तो आप सीधा इनके ऑफिशियल वेबसाइट के ऑनलाइन पोर्टल पर पहुंच जाओगे, जहां पे आप जाकर इसके लिए आवेदन कर सकते हो। और अगर आप इनके एडवर्टाइजमेंट वाले लिंक पे क्लिक करोगे तो आप सीधा इनके ऑफिशियल वेबसाइट के एडवर्टाइजमेंट पोर्टल पर पहुंच जाओगे, जहां से आप एडवर्टाइजमेंट डाउनलोड करके उसे एक बार अच्छी तरह से विस्तार पूर्वक देख के फिर आप इसके लिए आवेदन कर सकते हो। तो आशा करते हैं दोस्तों आज की video आप सभी को बढ़िया लगी होगी। तो जो भी फ्रेंड्स हमारे channel पर नए आए हो, channel को सब्सक्राइब कर देना, साथ ही उसके बेल आइकन ज़रूर दबा देना, ताकि जो भी हम अपने channel पर नई गवर्नमेंट वैकेंसी लेकर आएँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच पाए।